तो आज हम देखने वाले बहुत ही टेस्टी हेल्दी मिक्स वेज रेसिपी एक्चुली यह वेट लॉस के लिए सूपर अप है वेट लॉस की ही रेसिपी है तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप खाएंगे तो आपका पेट भी भारा भारा से फिल होगा और इसकी तो फटापट से देखते बना सकते तो चले फटा पट इसकी रेसिपी है इसमें मैं मैं नमक दाल रही हूं और प्रीत है मैंने इसे clean करके लिया है और गर्म पानी में हम इसे डालेंगे और एक उबालाने तक वेट करेंगे नहीं तो आप इसे गर्म पानी में चोड़ सकते हैं तो ज़ादा पकी हुई नहीं रहती तो कॉली फ्लावर को मैं इसी तरह से छोड़ रही हूं और यहां मैंने एक नॉन स्टिक की कडाई ली है उसी में मैंने हाप स्पून ओयल डाला है और इसमें मैं बन स्पून चौपड जिंजर डाल रही हूं जिंजर डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चौप लसुन तो वन स्पून में लसुन को भी डाल रहे हूं देखिए इस तरके से तो जब हम वेट लॉस की कोई रेसिपी बनाते हैं तो उसमें लसुन और जिंजर डालना ही चाहिए और फिर मैंने यहां हाप स्पून जीरा ड स्पून के लेंगे थोड़ा सा इसका कलर चेंज होना चाहिए पहुँच जब ब्रावन हमें इसे नहीं बनाना जस्त थोड़ा सा इसे भून के लेंगे तो इसी में ही दो बेलिफ में डाल रहे हूं फ्लेवर के लिए इसे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है अगर आप से वेट लॉस के लिए नहीं पना रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा ओइल जादा भी डाल सकतें अगर आप वेट लॉस नहीं भी कर रहे हैं तो इस तरके से सबजी बना कर देखिए बहुत ही बढ़िया टेस्ट आती है इसकी तो अभी यह देखिए इस तरके से यह भून के बाद हम इसमें डालेंगे वन बाउल भर के चौपडा ओनियन तो इसे भी भूनना है लेकिन इसे ब्राउन होने तक नहीं भूनना जस्त थोड़ा साम इसे भूनेंगे थोड़ा सा सौटे करेंगे जो प्याज का रॉस मेल होता है वो पूरी तरह से निकलना चाहिए इस तरके से मिक्स करते रहेंगे इसी में हम डालेंगे नमक तो स्वादान उसा नमक हमें इसमें डालना है नमक डालने के बाद जल्दी से ओनियन भूनता है इसलिए जब हम प्यास को भूनते उसी टाइम नमक डालना है और अभी देखिए इस तरके से हमें प्यास को भूनना ह तो अभी परफेक्ट भूनके रेडियु हुआ है इसी में ही हम अभी एड करेंगे टर्मरिक पावडर तो हाप स्पून से भी कम मैंने यहां टर्मरिक पावडर का यूज किया है तो इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे यह रेशिपी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है इसमें हम बहुत जादा कुछ नहीं डालने वाले तो बात में हम इसमें डालेंगे वन स्पून धनिया पावडर याने कौरियंडर पावडर में इसमें वन स्पून डाल रहे हूं इसे भी अच्छे से तो धनिया की पाउडर डालने के बाद देखे बहुत ही बड़ीया स्मेल आता है तो यहां घर में चारो तरफ खुश्बू फैल रही है बहुत ही मजा रहा है इसे बनाते टाइम और इसी में ही मैं वन बाउल भरके चौपड़ टोमेटो डाल रही हूं तो टोमेटो डालने के पाद इसमें तोड़ा सा पानी चुटना शुरू हो जाता है तो देखे यह पी अच्छी तरह से पून चुका है अब हम इसी में डालेंगे ग्रीन पीस को तो यहां मैंने फ्रेश फ्रेश हरे मटार लिए हैं तो वन पाउल भरके मैंने यहां मटार लिए हैं और इसे अच् परसंटेश तक ही हम इसे पकाएंगे अगर आप पहुंच ज़्यादा पकाएंगे तो इसके पूरे न्यूट्रियंस आपको नहीं मिलेंगे तो इसलिए जब आप पेट लॉस रेसिपी बनाते हैं तो किसी भी टाइप की सबजी आप बनाएंगे तो 80 परसंटेश तक ही कु करेंगे तो फिर हम इसमें डालेंगे कॉलिफ लावर जो हमने गरम पाने में इसे उबाल के लिया है उसी को इसमें डाल रहे हैं इसे डालने के बाद हम इसमें डालेंगे धनिया की पतिया तो आपके पसंद से आप इसमें धनिया की पतिया कम ज़्यादा कर सकते हैं बट मै बहुत ही फटापट से बढ़ने वाली ये रेसिपी है और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया है आप इसे जरूर बना कर देखिए फ्रेंस इससे पहले भी मैंने बहुत सारी वेट लॉस के रेसिपी अपलोड की हैं तो देखिए ये लीड हटाने के बात कुछ इस तरीके से सब बढ़ने वाला है अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप देख सकते अभी ये रेडी हो चुकी है इसमें हमने मुफली पावडर या कुछ भी तीखा वाला डाला नहीं है इतना ही हमने इसमें डाला है मैंने ग्रीन चिली डाल कर इस सब जो को बना दिया है अगर आपको ग्रीन इसका लुक है बहुत ज़्यादा कलरफुल है देखते ही खाने का मन करता है तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राय करके देखे अगर आपको इसे किसी भी राइस के साथ रोटी के साथ या चापाती के साथ खाना है तो आप खा सकते हैं बहुत ही बढ़िया लगने वाली है if you like my video please subscribe my channel and enjoy thank you for watching asha's tasty world